तो रिसेंटली iQOO वालों ने एक नया फ़ोन लॉन्च किया है। इस फ़ोन का नाम है iQOO का Z7 Pro। इसे आप चौबीस हज़ार रुपये में अमेज़न से खरीद सकते हो। बट क्या आपको थोड़े से पैसे और लगाने चाहिए, सत्ताईस हज़ार रुपये, और OnePlus का Nord CE 3 लेना चाहिए? ये जानते हैं बहुत सिंपल तरीके से कि आपको पैसे लगाने हैं या बचाने हैं। पहली बार इस चैनल पर आए हो तो मेरा नाम है Prabh virk, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है। देखो पहले शुरुआत करेंगे डिज़ाइन से। पहले भी मैंने पुरानी वीडियोस में कहा है कि डिज़ाइन आपको कोई भी अच्छा लग सकता है। देखो OnePlus वाला थोड़ा सा एक बॉक्सी और सिंपल डिज़ाइन लेके आता है, iQOO में थोड़ी सी यूनिकनेस है। जो मेरे पास कलर है उसमें ऐसा पैटर्न है जैसे बीचेस पे आप जाते हो और सैंड होती है और उस सैंड के अंदर जो वाटर की वेव्स होती हैं, वैसा यहाँ पे एक डिज़ाइन है। एक और सिंपल आपको कलर मिलता है, वो भी आप चूज कर सकते हो, लेकिन ये थोड़ा सा यूनिकनेस लेके आता है। वैसे पतला बहुत है, बहुत ज़्यादा पतला है, one of the most comfortable phone होगा। कर्व्ड एजेस है, फ्लैट एजेस के कंपैरिजन में वैसे भी ज़्यादा कंफर्टेबल फील होगा आपको होल्ड करने में। इवन वेट भी चेक करते हो तो ये 175 ग्राम तक ही पहुंचता है। OnePlus का वेट चेक करोगे तो 185 ग्राम तक पहुंच जाएगा। तो हर डिज़ाइन के अंदर आप कोई भी चूज कर सकते हो, लेकिन हाँ कंफर्टनेस और थोड़ी सी यूनिकनेस आपको जरूर मिलती है और होल्ड करने में थोड़ा ज़्यादा प्रीमियम फील होता है। यहाँ पे आपको एजी ग्लास मिल रहा है, OnePlus के अंदर आपको एक प्लास्टिक बैग मिलता है। तो इस चीज़ का आप डिज़ाइन और प्रीमियमनेस के अंदर आप ध्यान रख सकते हो। वैसे आप डिस्प्ले की बात करते हैं तो दोनों ही सामने से वैसे तो full H D plus AMOLED display लेके आते हैं, बट iQOO के अंदर आपको कर्व डिस्प्ले मिलती है। अब बेजल्स चेक करोगे तो साइड के बेजल्स ऑब्वियसली आपको कम मिलते हैं, लेकिन टॉप बेजल्स भी आपको कम मिलते हैं। अब कंटेंट वगैरह देखते हो कर्व डिस्प्ले की वजह से ऑब्वियसली आपको ज़्यादा मजा आने वाला है, ज़्यादा इमर्सिव कंटेंट जरूर फील होता है। वैसे इवन इन दोनों फोन को आप आउटर में लेके जाते हो तो iQOO वाली ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले, तेरह सौ निट्स की ब्राइटनेस है, वहीं पे OnePlus के अंदर आपको नाइन फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। साइड बाय साइड देखोगे आपको जरूर डिफरेंस फील होगा। वैसे तो इवन रिफ्रेश रेट भी सेम है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, लेकिन टच रिस्पॉन्स जो है iQOO के अंदर आपको ज़्यादा अच्छा मिलता है। यहाँ पे थ्री हंड्रेड हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स है, वहीं पे OnePlus में आपको टू फोर्टी हर्ट्ज का मिलता है। तो हाँ डिस्प्ले के अंदर जरूर आपको iQOO थोड़ा सा आपको बेनिफिशियल फील होगा, लेकिन हाँ साउंड क्वालिटी के अंदर डिफरेंस है। iQOO वाला आपको सिंगल स्पीकर देता है। देखो सिंगल स्पीकर बहुत लाउड है, जितना अच्छा सिंगल स्पीकर हो सकता था उतना सिंगल स्पीकर अच्छा फिट किया है। लेकिन OnePlus वालों ने यहाँ पे क्या किया है, ड्यूल स्पीकर दे दिए, एक बॉटम में है एक टॉप पे है, डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब सॉफ्टवेयर के अंदर भी वैसे तो दोनों फोन चल रहे हैं लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन पे जो है एंड्रॉइड थर्टीन। यहाँ पे पहले आप प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स का कंपैरिजन करोगे तो हाँ iQOO में आपको काफी प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स मिलते हैं, OnePlus में आपको काफी क्लीन सॉफ्टवेयर मिलता है, लेकिन फीचर्स के अंदर दोनों ही अच्छे हैं। App lock, dual apps, apps को हाइड करना सब कुछ आपको मिलता है। दोनों ही सॉफ्टवेयर के अंदर आपको एनिमेशंस वगैरह मिलते हैं, काफी रिस्पॉन्सिव फील हो रहे हैं। दोनों ही सॉफ्टवेयर में आपको बग्स वगैरह नहीं फील होते एंड दोनों की सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस आपको स्मूथ फील होने वाले हैं, लेकिन परफॉर्मेंस के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस आपको फील होगा। iQOO वाला ज़्यादा पावरफुल चिपसेट लेके आता है, मीडियाटेक का सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड और ये फोर नैनोमीटर में बेस्ड है। वहीं पे OnePlus के अंदर आपको सिक्स नैनोमीटर बेस्ड एक स्नैपड्रैगन का सेवन एटी टू जी प्रोसेसर मिलता है। पहले आप स्कोर्स देख लो इन दोनों के, एकदम क्लियर है, iQOO वाला यहाँ पे विनर है। एंड वो चीज़ आपको नॉर्मल टास्क के अंदर आपको इतनी दिखेगी नहीं, जैसे मैं आपको स्मॉल ऐप्स दिखा देता हूँ, कभी iQOO थोड़ा सा आगे खोल देता है, कभी OnePlus थोड़ा सा आगे निकल जाता है। एंड इससे एक चीज़ क्लियर है कि नॉर्मल काम जो है दोनों ही आपको बिना अटके आसानी से हैंडल करा के देंगे। दोनों ही फोन में आपको नॉर्मल टास्क में दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन हाँ बड़े गेम जैसे लॉन्च करोगे, स्पीड इंक्रीज करते हो, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि यार iQOO वाला ही जल्दी लॉन्च कर देता है। एंड हाँ बड़े ऐप्स के अंदर या हैवी टास्क के अंदर जरूर फील होगा कि iQOO की जो परफॉर्मेंस है वो OnePlus से पावरफुल एंड गेमिंग वगैरह करते हो तो एफ पी एस भी आपको iQOO के अंदर ज़्यादा अच्छे मिल जाएंगे। वैसे अभी तक आपको ये वीडियो भी अच्छी लग रही है और सिंपल आसानी से समझ आ रही है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना, ये वीडियो भी चलेगी थोड़ी बहुत और ये चैनल भी चल जाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, कैमरा किसका अच्छा है। तो iQOO वाले आपको 64 MP का मेन कैमरा देते हैं, वहीं पे OnePlus में आपको 50 MP का मेन कैमरा और 8 MP का अल्ट्रा वाइड भी है। यहाँ पे पहले हम मेन कैमरे को कंपेयर करते हैं 64 वर्सेस 50 मेगापिक्सल। एंड यहाँ पे एक चीज़ एकदम क्लियर होती है कि शेडो कंट्रोल जो है वो iQOO का काफ़ी बेटर है। फेस पे आप देखोगे कभी भी कोई डार्क पार्ट नहीं आएगा, OnePlus के अंदर ऐसा हो जाता है। इवन सेम टी शर्ट मैंने पहनी हुई है, जूम करके देखोगे तो iQOO के अंदर वो ज़्यादा विजिबल है। इवन पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर भी आपको थोड़ा सा ऑटो जूम करके iQOO वाला फोटो खींच के देता है तो वो ज़्यादा बेटर दिखती है। तो वहाँ दिन के अंदर शेडो कंट्रोल अच्छा है iQOO में, डिटेल्स ज़्यादा है और आपको पोर्ट्रेट शॉट्स भी ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। इवन रात के अंदर वैसे तो दोनों ही यूजेबल हैं, लेकिन लाइट कंट्रोल जो है वो iQOO में बेटर है। जैसे आप कोई भी बल्ब वगैरह या कहीं से भी लाइट आ रही है, आप देखना इन फोटोज में iQOO वालों ने सब लाइट्स को अच्छा कंट्रोल किया है, लेकिन OnePlus में एक फ्लेयर टाइप ऑफ प्रोड्यूस होती है वहां से, ये अजीब काम कर रहे हैं। और इवन जैसे पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर दिन में हल्का सा जूम हो रहा था, वैसे ही रात में भी हल्का सा जूम हो रहा है। वैसे यहाँ पे एक्यूरेट जो कलर्स होते हैं और जो स्किन टोन्स होते हैं वो भी यार iQOO के ज़्यादा अच्छे हैं और डिटेल्स के अंदर भी ना iQOO वाला ज़्यादा आगे निकल जाता है। तो हाँ, मेन कैमरा जो है वो iQOO में आगे निकल रहा है इवन वीडियो के अंदर भी। दोनों वैसे तो फोर के थर्टी एफ पी एस में मैक्सिमम वीडियो बना सकते हैं, लेकिन iQOO वाला जो है फोर के के अंदर भी स्टेबलाइजेशन सपोर्ट करता है, इसकी वजह से इसकी फुटेज जो है ज़्यादा आपको अच्छी मिलेगी। अब एक चीज़ अच्छी है OnePlus में कि एट एम पी का जो अल्ट्रा वाइड मिलता है उसे आप दिन में यूज़ कर सकते हो। देखो एट एम पी का इसलिए आप इसे रात में यूज़ नहीं कर सकते, आपको डिटेल नहीं मिलती, लेकिन एटलीस्ट दिन में यूज़ कर सकते हो। अब सेल्फी कैमरे के अंदर दोनों ने ही अच्छा काम किया है, सिक्सटीन एम पी का सेल्फी कैमरा तो दिया है, लेकिन दिन के अंदर भी कंपेयर करते हो स्किन टोन्स और जो कलर एक्यूरेसी है वो यार iQOO में बहुत ज़्यादा बेटर है, काफ़ी एक्यूरेट फोटोज खींचता है। वहीं पे OnePlus वाला थोड़ा सा आपको कोशिश कर रहा है आपको गोरा दिखाने का। इवन पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर देखोगे एज डिटेक्शन भी जो है वो iQOO का आपको बेटर मिलेगा। अब रात के अंदर भी एक चीज़ नोटिस की मैंने, OnePlus के अंदर थोड़ी सी ओवर शार्पनेस है और सेम चीज़ जैसे दिन में आपको गोरा कर रहा था वैसे ही रात में भी आपको गोरा कर रहा है। iQOO में आपको ज़्यादा डिटेल भी मिलती है, कलर एक्यूरेसी भी अच्छी है, स्किन टोन्स भी अच्छे हैं और ओवरऑल जो सेल्फी फोटोज है वो iQOO के अंदर ज़्यादा क्लियर आपको फील होंगी। इवन फ्रंट कैमरे से आप वीडियो बनाते हो, दोनों का सपोर्ट तो सेम है ten eighty P thirty F P S, लेकिन यहाँ पे भी iQOO के अंदर आपको ज़्यादा स्टेबल फुटेज मिलती है, वहीं पे OnePlus में उतनी स्टेबल फुटेज नहीं है। एंड वीडियो क्वालिटी के अंदर तो एकदम क्लियर है कि iQOO वाला आपको ज़्यादा स्टेबल फुटेज दे रहा है। इवन ओवरऑल कैमरे के अंदर भी हाँ अल्ट्रा वाइड जो है एक एक्स्ट्रा आपको OnePlus में मिलता है, लेकिन मेन कैमरा और सेल्फी कैमरे में जो कलर एक्यूरेसी है, स्किन टोन्स है, डिटेल्स है, दिन और रात में वो गोरा करने का कोई पंगा नहीं है। और स्पेशली अगर पोर्ट्रेट शॉट्स खींचते हो बैक कैमरे से, इसके आपको पोर्ट्रेट शॉट्स भी अच्छे मिलने वाले हैं। सारी फोटोज मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दी है, मुझ पर यकीन नहीं है तो वो आप खुद जाके भी फोटोज देख सकते हो, आपको iQOO की फोटोज अच्छी लगेंगी। अब इवन बैटरी के अंदर देखो OnePlus की बैटरी लाइफ आपको अच्छी मिलने वाली है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, आपको टेंशन नहीं होगी। लेकिन काफ़ी लोग ये सोच में है कि यार iQOO की बैटरी लाइफ काफ़ी खराब मिलने वाली है क्योंकि चार हज़ार छः सौ एम एच की बैटरी है। अब मेन फोन की तरह इस फोन को मैं यूज़ कर रहा हूँ, आपको मैं बैटरी स्टैट दिखाता हूँ, सिंपल इसे पॉज कर लेना। ये जो बैटरी स्टैट है मैंने फाइव जी पे यूज़ किया है, पॉज करके आराम से देखो। मैंने यहाँ पे दो घंटे बीजीएमआई भी खेला है, एक घंटे मैंने कैमरा यूज़ किया है, एक घंटे मैंने यूट्यूब यूज़ किया है, प्राइम वीडियो भी मैंने एक घंटे यूज़ किया है, नेटफ्लिक्स और इंस्टाग्राम भी मैंने आधे आधे घंटे तक यूज़ किया है। बैटरी लाइफ कमाल किया है ये फाइव जी के ऊपर, और दो घंटे का तो बीजीएमआई जैसा गेम भी इस पर मैंने खेला है, तो बैटरी लाइफ कमाल किया है। ये कैसे अचीव कर रहा है, फोर एन एम की आई थिंक जो प्रोसेसर है ना उसकी वजह से इसकी ऑप्टिमाइजेशन कमाल की है। वैसे नेटवर्क के अंदर भी दोनों फ़ोन ही 5G phone and 5G दोनों ही मस्त चल रहा है, बिना टेंशन के 5G मस्त यूज़ करना। कॉल क्वालिटी भी दोनों ही मस्त रही, दो माइक दिए गए एंड उसमें भी आपको टेंशन नहीं होनी चाहिए। अब आखिरी में आप मुझसे पूछते हो कि भाई कौन सा चूज़ करना चाहिए, इतना ज़्यादा कंफ्यूज कर दिया, इतनी लंबी वीडियो देख ली, दोनों के मैंने पॉजिटिव साइड बाय साइड लिख दिए हैं एंड इससे एकदम क्लियर है कि iQOO वाला थोड़ी सी आपको ज़्यादा पॉजिटिव दे देता है और प्राइस भी आपसे कम ले रहा है। बेटर प्राइसिंग है, डिजाइन के अंदर आपको कंफर्टनेस मिलता है, बिल्ड के अंदर आपको एजी ग्लास मिलता है, इसकी वजह से प्रीमियमनेस भी थोड़ी सी है। इवन डिस्प्ले भी यहाँ पे अच्छी है, परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी मिल रही है, कैमरा क्वालिटी आपको बैक और फ्रंट कैमरे की आपको अच्छी मिलती है, इवन वीडियो क्वालिटी के अंदर तो एकदम क्लियर बिना है। OnePlus के अंदर आपको दो पॉजिटिव जरूर मिलते हैं, क्लीन सॉफ्टवेयर है और आपको यहाँ पे ड्यूल स्पीकर मिल रहे हैं। तो हाँ, वैल्यू फॉर मनी देखा जाए तो iQOO वाला ज़्यादा वैल्यू आपको प्रोवाइड कर रहा है। दोनों के वैसे तो मैंने पॉजिटिव एकदम क्लियर बता दिया, आप कोई भी चूज कर सकते हो, लेकिन हाँ इस कॉम्पिटिशन के अंदर या इस कंपैरिजन के अंदर iQOO वाला विनर है। होप आप लोग को वीडियो पसंद आई हो। मैं ऐसी सिंपल वीडियोस बनाता हूँ स्ट्रेट टू द पॉइंट, ताकि आपको ज़्यादा दिमाग ना लगाना पड़े एंड सिंपल तरीके से आप अपना डिसीजन ले सको। तो ऐसी वीडियोस अगर आपको और देखनी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना अपने दोस्तों यारों पड़ोसी के साथ। कोई सवाल रह गया इन दोनों फ़ोन को लेके तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछना। मिलते हैं आप लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and for all.